आज हम इस वीडियो में करेंगे class 7th हिंदी मंजरी बुक का पाठ 11 कलम आज उनकी जय बोल कविता की व्याख्या। इस पाठ के प्रश्न अभ्यास का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप वहां से देख सकते हैं। तो चलिए इस पाठ की व्याख्या शुरू करते हैं। कलम आज उनकी जय बोल, इस कविता के कवि का नाम है रामधारी सिंह दिनकर जी और प्रस्तुत कविता में कवि ने उन असंख्य शहीदों का गुणगान किया है जिन्होंने अपने त्याग और बलिदान से देश में नई चेतना जगाई है। तो चलिए कविता शुरू करते हैं। पहले मैं कविता पढ़ूंगी, फिर मैं उसके शब्दार्थ के साथ व्याख्या बता दूंगी। कलम आज उनकी जय बोल, जला अस्थियां बारी बारी, छटकाई जिसने चिंगारी, जो चढ़ गए पुण्यवेदी पर लिए बिना गर्दन का मोल, कलम आज उनकी जय बोल। तो जय बोल का अर्थ होता है विजय के गीत गाना, प्रशंसा के गीत गाना। जला अस्थियां का मतलब होता है हड्डियां जलाकर, अर्थात अपना सब कुछ लुटाकर, सब कुछ बलिदान करके। छिटकाई जिसने चिंगारी, यानी जिन लोगों ने क्रांति की भावना लोगों में जागृत कर दी, उनकी बात हो रही है। तो इसका प्रसंग इस प्रकार होगा। प्रस्तुत पंक्तियां हमारी पाठ्य पुस्तक मंजरी के कलम आज उनकी जय बोल नामक कविता से ली गई हैं। इसके रचयिता रामधारी सिंह दिनकर जी हैं। तो ये तो हो गया संदर्भ। प्रसंग, कवि ने देश प्रेम और राष्ट्रीयता की भावना से ओतप्रोत देशभक्तों के बलिदान का वर्णन किया है। व्याख्या, कवि कहते हैं कि उन वीर शहीदों के विजय का गान, विजय यानी जीत का गान कर प्रशंसा के गीत गा, जिन्होंने अपना सब कुछ बलिदान करके क्रांति की भावना जागृत की है, यानी लोगों में क्रांति की भावना जगाई है और नई चेतना फैलाई, तथा जिन्होंने बिना किसी मूल्य के कोई कीमत नहीं मांगी अपने कर्तव्य के लिए और वो पुण्य वेदी पर स्वयं को न्यौछावर कर दिया। तो ये तो हो गई व्याख्या। अगली पंक्तियां। अगला है, जो अगणित लघु दीप हमारे तूफानों में एक किनारे जल जल कर बुझ गए, किसी दिन मांगा नहीं स्नेह का मुंह खोल, कलम आज उनकी जय बोल। तो अगणित यानी जिनका कोई गणना न की जा सके, लघु दीप यानी जो असंख्य अनगिनत छोटे छोटे दीप हैं, उनकी बात की जा रही है। जल जल कर बुझ गए, किस दिन मांगा नहीं स्नेह मुँह खोल, स्नेह माने प्यार। और उन्होंने कभी भी अपने लिए, यहाँ स्नेह के दो अर्थ हैं, एक तो दीप का अर्थ में तेल और शहीदों के अर्थ में प्रेम। और उन्होंने जलते हुए जो दीप हैं वो समाप्त हो गए, लेकिन कभी उन्होंने अपने लिए कुछ भी नहीं मांगा, ना ही सम्मान की मांग की, ना ही प्रेम की मांग की। तो इसका प्रसंग सहित व्याख्या इस प्रकार है। प्रसंग, दिनकर जी ने निस्वार्थ भाव से देश पर न्योछावर होने वाले वीरों का गुणगान किया है। निस्वार्थ भाव से यानी बिना किसी स्वार्थ के, बिना किसी सेल्फिशनेस के, जिन वीरों ने अपने जान को न्यौछावर कर दिया देश के प्रति, उनका गुणगान किया है, उनकी तारीफ की है। इसकी व्याख्या कवि कहते हैं, कलम उनका विजय गान कर, यानी उनके विजय गीत गा जो असंख्य छोटे दीपक जल कर बिना तेल के बुझ गए। यानी वो जो छोटे छोटे दीपक थे, यहाँ छोटे दीपक वीरों से कर तुलना की गई है कि वो जो जल कर बिना तेल के बुझ गए, उन अगणित वीरों का यशगान कर, यानी उनके नाम के गीत गा, उनकी तारीफ कर, जो देश की आन पर मर मिटे, देश के लिए अपनी जान की भी परवाह नहीं करी जिन्होंने, परंतु उन्होंने किसी प्रकार की मांग नहीं की, ना तो स्नेह की, प्यार की या फिर किसी भी प्रकार के सम्मान की, और बगैर किसी मांग के वो इस देश पर न्यौछावर हो गए। अगली पंक्तियां हैं, पीकर जिनकी लाल शिखाएं, उगल रही लो लपट दिशाएं, जिनके सिंहनाद से सहमी धरती रही अभी तक डोल, कलम आज उनकी जय बोल। तो सिंहनाद होता है ललकार करना, सिंहनाद शेर की तरह गरजना, सहमी धरती यानी डरी हुई धरती। और जय बोल का अर्थ तो मैंने अभी आपको बताया था कि जय के गीत गाना, जयकारे लगाना। तो इसकी व्याख्या होगी। प्रसंग, कवि ने वर्णन किया है कि किस प्रकार वीरों के सिंहनाद से यानी उनकी गर्जना से सब भयभीत हो गए हैं। व्याख्या, उन वीर अमर शहीदों ने दीपक की भांति जलकर जो तेज अग्नि प्रज्वलित की है, उनकी गर्म लपटें दिशाओं में उठ रही हैं। उन वीरों की सिंह गर्जना यानी शेर की तरह गरजने वाले जो वीर हैं, उनसे पृथ्वी भयभीत होकर अभी भी हिल रही है।
अब देखिए यहाँ पर कवि के बारे में कुछ दिया हुआ है। प्रस्तुत कविता राष्ट्रकवि रामधारी सिंह दिनकर द्वारा लिखी गई है। दिनकर जी का जन्म सन 1908 ईस्वी में बिहार के मुंगेर ज़िले में हुआ था। रेणुका, हुकार, रसवंती, कुरुक्षेत्र, परशुराम की प्रतीक्षा आदि उनकी महत्वपूर्ण काव्य रचनाएँ हैं। इन कविताओं में देश प्रेम और राष्ट्रीयता की भावना झलकती है। रामधारी सिंह दिनकर जी को पद्म भूषण ज्ञानपीठ पुरस्कार एवं साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया। इनका देह अवसान सन उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी में हो गया। तो ये तो हो गई कविता की व्याख्या, साथ ही साथ कवि के बारे में। और इस पाठ के प्रश्न अभ्यास अगर आपको देखने हैं तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, तो आप वहां से देख सकते हैं। साथ ही साथ इस बुक का प्लेलिस्ट लिंक भी उसमें है, तो आप वहां से और भी पाठ के प्रश्न अभ्यास और व्याख्या देख सकते हैं। आपको ये वीडियो कैसा लगा है ये कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए, और पसंद आया हो तो लाइक का बटन दबाइए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो please subscribe my channel and press the bell icon for new updates. Thank you so much. पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।